वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे वैदिक सिविलाइजेशन के बारे में। अभी तक इंडस वैली सिविलाइजेशन खत्म हो चुका है, प्री हिस्टोरिक पीरियड जो था उसको भी हम लोग कवर अप कर चुके हैं। ये जो आप पूरा यहाँ पर देख रहे हो ये study for civil services के द्वारा निकाला गया 780 पेजेस के पीडीएफ का कंटेंट है। अब ये जो 780 पेजेस हैं ये अपने आप में सफिशिएंट है किसी भी एग्जामिनेशन को निकालने की, किसी भी स्टेट के द्वारा जो कंडक्ट हो रहे हैं पीसीएस के एग्जाम, उसमें आप जो भी क्वेश्चन देखोगे वो आपको यहाँ पर इस पीडीएफ के थ्रू मिल जाएँगे। ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई भी क्वेश्चन यहाँ से आउट हो जाए। आपको ज़रूरी यह है कि मल्टीपल टाइम्स आप इस पीडीएफ को रिवाइज करें या फिर वीडियो सीरीज के माध्यम से इसको कंप्लीट करें। वीडियो सीरीज के माध्यम से टाइम लग सकता है, बट अगर आपके पास पीडीएफ होगा तो ईजिली मल्टीपल टाइम्स रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। अगर पीडीएफ आप चाहते हो परचेज करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहां पर कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए हुए हैं study for civil service के, उनसे बात करिएगा और वो आपको बताएंगे कि क्या प्रोसेस है। बहरहाल यहाँ पर हम वीडियो सीरीज के माध्यम से फ्री ऑफ कॉस्ट सारी चीज़ें कवर अप करवा रहे हैं, आप यहाँ पर जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए पहले पॉइंट की बात करते हैं। यहाँ पर बात हो रही है कि जब हम बात कर रहे हैं सिंधु घाटी सभ्यता की, तो उसके बाद अगला सिविलाइजेशन कौन सा आया, अगला जो संस्कृति थी वो कौन सी थी, तो वो थे आपका वैदिक संस्कृति और इसका विकास हुआ। अब वैदिक काल जो है इसको दो अलग-अलग भागों में डिवाइड किया जाता है। एक है आपका ऋग वैदिक काल जो कि 1500 से 1000 ईसा पूर्व का था। दूसरा है आपका उत्तर वैदिक काल जो कि 1000 से 600 ईसा पूर्व का था। सो बेसिकली क्या है कि सबसे पहले अगर हम बात करें, हमने देखा प्री हिस्टोरिक पीरियड, उसके बाद हम आए हड़प्पा सिविलाइजेशन पे, उसके बाद अब हम देख रहे हैं वैदिक संस्कृति, ठीक है। तो वैदिक संस्कृति से पहले क्या हुआ, ऑब्वियसली बात है इंडस वैली सिविलाइजेशन। और अब जो हम वैदिक संस्कृति पढ़ रहे हैं इसको भी दो सेपरेट पार्ट्स में पढ़ेंगे, एक है आपका ऋग वैदिक काल और दूसरा है आपका उत्तर वैदिक काल। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, इसमें यहाँ पर बोला गया है कि वैदिक संस्कृति ये कैसी थी, ग्रामीण। पहले आपने अगर वीडियोस देखे हैं तो आपको पता होगा कि इंडस वैली सिविलाइजेशन।
तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
कैसा था वो? अर्बन कल्चर था वहाँ पे, यानी कि नगरीय सभ्यता थी। बट उसके बाद अब जो वैदिक संस्कृति है ये कैसी हो गई? ग्रामीण हो गई है। ऋग्वेद की बात करें तो ऋग्वेद का जो दसवां मंडल है उसमें पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम शूद्र और मतलब शूद्र जो ये वर्ड है इसका उल्लेख वहाँ पर किया गया है। सो अगर एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जाए कि ये जो शूद्र वर्ड है कौन से वेद में इसका उल्लेख मिलता है, ठीक है, तो आपको याद रखना है ऋग्वेद। ऋग्वेद में अगर पर्टिकुलरली आपसे मंडल पूछे तो आपको याद रखना है दस दसवें मंडल में, और एग्जैक्टली सूक्त पूछ ले तो आपको याद रखना है पुरुष सूक्त में। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं कि पहला और जो दसवां मंडल है ये नवीनतम है और ऋग्वेद से संबंधित अनेक आ, मतलब जो आपके यहाँ पर ऐसे तथ्य हैं जो कि अवेस्ता में भी मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ ज़रूर याद रखनी है। जब हम अवेस्ता की बात करें तो एग्जैक्टली ये क्या है? सो ये है आपका प्राचीन जो पारसी धर्म था, या फिर हम कहें पारसी धर्म का जो प्राचीनतम ग्रंथ है वो क्या है आपका अवेस्ता, ठीक है। मतलब अवेस्ता पारसी धर्म का सबसे ओल्डेस्ट जो एक उसका ग्रंथ है, ठीक है, इसको याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें किसकी, आर्यों की। तो आर्यों की जो प्रशासनिक इकाई है उसको कई अलग-अलग भाग में डिवाइड करा गया है। जैसे कि अगर हम कुल या फिर ग्रह की बात करें, या फिर हम बात करें ग्राम की, या फिर विष की बात करें, या फिर हम बात करें जन की, तो ये अलग-अलग उसके अलग-अलग यूनिट थी, ठीक है, जो उसका प्रशासनिक इकाई थी। नेक्स्ट बात करते हैं ग्राम की। अब ये जो ग्राम का मुखिया होता था इसको क्या बोला जाता था, ग्रामणी। वहीं विष की बात करें, इसका जो प्रधान होता था वो विषपति कहलाता था। जन का शासक की बात करें, इसको राजन कहा जाता था। नेक्स्ट पॉइंट, ऋग्वैदिक काल में पुरोहित और जो सेनानी ये प्रमुख राज्य अधिकारी होते थे, मतलब इनकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा थी। और जो आपका विदत है ये आर्यों की प्राचीनतम, सर्वाधिक प्राचीनतम संस्था थी। ये विदत के बारे में एग्जैक्टली पूछा गया एग्जामिनेशन में, ठीक है, तो विदत को आप एज इट इज याद रखिएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें कठोपनिषद की, तो इसमें ग्राम जो यम है और नचिकेता है इनके संवाद का उल्लेख मिलता है। वैदिक संस्कृति में बाल विवाह और जो पर्दा प्रथा है इसका प्रचलन नहीं था। This is one of the most important point. ये ग्रामीण सभ्यता जरूर थी, ग्रामीण संस्कृति जरूर थी, लेकिन उसके बाद भी इसमें बाल विवाह और पर्दा प्रथा इसका प्रचलन नहीं था। आजीवन अविवाहित रहने वाली जो महिलाएँ होती थी उनको अमाजू कहा जाता था। तो ये जो पर्टिकुलर वर्ड्स हैं किसी स्पेशल ग्रुप के लिए, ये आपको जरूर याद रखने हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें कि आर्यों का जो प्रिय पशु है वो क्या है आपका, घोड़ा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे।
यहाँ पर बात करते हैं वेद की। अब जब हम वेद की बात कर रहे हैं तो वेद जो है इसका संकलन किसने करा, तो ये जरूर याद रखिएगा कृष्ण द्वैपायन, इनके द्वारा वेदों का संकलन किया गया और इन्होंने ही वेदों का संकलन और वर्गीकरण किया था। सो ये पूरा क्रेडिट किसको जाता है? कृष्ण द्वैपायन को। ये वेदों के संकलन करता थे और इन्हीं के द्वारा इनका वर्गीकरण भी किया गया और इनको जो है वेद व्यास कहा जाता है, ये भी इनका नाम है, ठीक है। और वेदों को अपौरुषेय, देव निर्मित, नित्य और श्रुति यानी कि सुना हुआ श्रेणी में रखा जाता है। वेद शब्द ये कहाँ से आया, मतलब किस उससे निकल के आया, तो ये है आपका वेद धातु, इससे निकलता है, जिसका अर्थ क्या है आपका जानना। और सामान्य रूप से अगर हम बात करें तो इसका अर्थ क्या होता है, ज्ञान। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। तो इसमें बात हो रही है कि देवों को या फिर सॉरी वेदों को यहाँ पर शब्द राशि या फिर ज्ञान राशि ये माना गया है। और वेदों के लिए निगम और जो ये एक और है वर्ड आपका अमाय, ये इस शब्द का भी इसके लिए प्रयोग होता है। पाणिनि की बात करें तो इन्होंने वेदों को क्या बोला था, ये सब चीजें पूछी जाती हैं एग्जामिनेशन में। इन्होंने बोला था छंदस्य, शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय उपनिषद, इसमें वेदों के लिए क्या शब्द यूज हुआ है, तो वो है आपका स्वाध्याय, ठीक है, स्वाध्याय शब्द यूज हुआ है वेदों के लिए, किसमें, शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय उपनिषद में। मनु ने वेदों को सारे ज्ञानों का आधार मानकर उन्हें सर्वज्ञानमय कहा है। वेद के आगे बात करें तो चार हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। और इन वेदों को संहिता भी कहा जाता है। वेद संस्कृत भाषा और पद्य में लिखे गए हैं। अपवाद स्वरूप यजुर्वेद जो है वो अंशतः गद्य और अंशतः पद्य, यानी कि गद्य और पद्य दोनों में ही लिखा गया है, यानी कि प्रोज और पोएट्री दोनों में लिखा गया है। जब हम बात करते हैं अथर्ववेद की तो ये जो है आपके गद्य अंश हैं जो कि पूरे ग्रंथ का छठा भाग या फिर वन सिक्स्थ है। और ऋग्वेद की बात करें तो ये हमारा प्राचीनतम साहित्य है। सो दोस्तों आज के इस वाले सेशन में यहीं तक करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे ऋग्वेद से। So thanks for watching. Channel से जुड़े रहिए, अगर नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए और इस वीडियो के लिंक को शेयर जरूर करिए। Thank you so much, have a nice day, bye bye.